एक मिनट रुकना बच्चों है, ग्रुप पे भेज देता हूँ, ग्रुप पे चेक करो। तो जय हिंद दोस्तों, क्या हाल चाल है सबके। आज की क्लास हमारी जो रहेगी ट्रिग्नोमेट्री की क्लास है और बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, शानदार क्लास है, ठीक है। और उम्मीद कर रहा हूँ यार सारे ठीक ठाक हो, मैं भी मस्त हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा, आज की क्लास में हम लोग सबसे पहले बात करेंगे ट्रिग्नोमेट्री की। और ट्रिग्नोमेट्री में कल कुछ हमने पढ़ा था और आज कुछ हम पढ़ेंगे, प्लस में भी पढ़ा था। और आप लोगों को सभी को बताना चाहूँगा, एक बार फिर क्लास शुरू करूंगा, 2 मिनट दे दो भाई। ग्रुप पे ऐड होने के लिए आप लोग जो प्लस वाले बच्चे हैं, जो भी प्लस वाले बच्चे अगर ग्रुप पे ऐड होना चाहते हैं मेरे साथ, तो कुछ नहीं करना, मुझे प्लस लिखकर भेजना है। क्या लिख के भेजना है? प्लस। किस नंबर पे? मेरे इस नंबर पे 9555553794, इस नंबर पे मुझे प्लस लिख के भेज देना, प्लस डिफेंस। अगर आप लोग प्लस सब्सक्रिप्शन परचेज किया है तभी, है ना। अब हम बात करेंगे सबसे पहले 16 तारीख की। 16 मई से मेरा धांसू बैच कोर्स आ रहा है, जिसमें मैं कोऑर्डिनेट पूरा, प्रोबेबिलिटी पूरा, कोऑर्डिनेट पूरा करा रहा हूँ, प्रोबेबिलिटी पूरा करा रहा हूँ, और साथ ही साथ ट्रिग्नोमेट्री पूरा। ये तीन चीजें हम करेंगे बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। 35 सेशन मैंने इसमें डाले हैं। जो भी बच्चे प्लस पर नहीं है भाई, 35 सेशन है, जो भी बच्चे प्लस पर नहीं है प्लस पे आ जाओ, ओके। इसकी टाइमिंग रहेंगे 12:30 बजे। हर सेशन इसका 1 घंटे का होगा। एवरी सेशन इसका कितने घंटे का होगा? एक घंटे का। और मैं आप लोगों को बता दूं, हाँ अभी भी करा रहा हूँ भाई, ट्रिगो होगी अभी तो आ रही, बट बात तो बता दूं, जिन बच्चों ने प्लस सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है, ये रेफरल कोड यूज कर लेना, PUNEERSIRLIVE, 10% ऑफ मिल जाएगा। हाँ लेकिन बाकी तो नहीं है ना। हाँ चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से आज की क्लास में। देखिए ट्रिग्नोमेट्री में, जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि ट्रिग्नोमेट्री में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है वो क्या है ट्रिगो में। आपको पता है ट्रिगो में एक क्वेश्चन 100% कौन सा आएगा, बताओ। एक क्वेश्चन 100% कौन सा आएगा? हाँ जी बच्चे प्लस है, बताइए बताइए, एक क्वेश्चन कौन सा आएगा 100%?
बोलो बोलो। नहीं, इनवर्स से मुझे कोई मतलब नहीं है सर, एंगल रिलेटेड कौन सा आएगा? एंगल से related. Yes, angle related. Angle related बोले तो मैं थोड़ा और डिटेल में समझाता हूं, फिर आगे बढ़ूंगा। एंगल रिलेटेड बोले तो साइन 18 की वैल्यू, अबे साइन 30 की वैल्यू थोड़ी आएगी, साइन 18 की आएगी, साइन 9 की आएगी, इस तरीके के एंगल्स की वैल्यू आएगी। 30 तो उसकी क्यों आएगी भाई? 30 की तो सबको पता है क्या है, 37 डिग्री नहीं आती, 36 डिग्री आती है, ठीक है। अच्छा, वो हम बाद में बात करेंगे, फिलहाल हम आज की क्लास में थोड़ा सा इस तरीके के क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। ओके, एक मिनट, यस, जैसे कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है 2 cos 75 into sine 15। देखो बेटा, इनकी वैल्यूज आप लोगों को ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल से मैं अभी लिखवा दूंगा, अभी लिखवा दूंगा इन एक दो क्वेश्चंस को कराने के बाद, बट पहले आप इसको समझ लो। मैंने क्या बोला, 2 cos 75 into sine 15। अरे पूल क्या दूं इसमें, जब मैं आंसर ही लिख दूंगा तो पूल क्या दूंगा, अभी पहले समझाने दे मुझे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए ये फॉर्मूला जो लग रहा है वो लग रहा है 2 cos x into sin y का। लग रहा है नहीं लग रहा है ये बताओ मुझे, लग रहा है लग रहा है ये formula 2 cos x into sin y का लग रहा है ना? तो ये फॉर्मूला कौन सा होता है ये देखते हैं भाई। ये फॉर्मूला होता है cos x plus y plus cos x minus, ओ sorry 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 sorry, इसको फिलहाल रब कर देते हैं। फॉर्मूला होता है sin x plus y minus sin x minus y, याद है? हम इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करके इसे कैलकुलेट कर सकते हैं। मुझे आंसर से कोई लेना देना नहीं है, मुझे आंसर से कोई लेना देना नहीं है। मैं आपको कुछ बात समझाना चाहता हूं, आप उस बात को समझने की कोशिश करो बस, ठीक है। बफरिंग यार मेरी साइड से नहीं हो रही होगी भाई, मेरे यहाँ नेट बहुत मस्त चल रहा है। ओके, आप समझो। सबसे पहले हेडिंग डालो angle related problems, heading डालो जल्दी से, एंगल रिलेटेड प्रॉब्लम। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक चार्ट बनाएंगे जिसके अंदर हम लोग, भाई बातें नहीं चाहिए मेरे को किसी की, सबका ध्यान यहाँ रहेगा, 2 मिनट देना, मैं जरा टेबल निकाल लूं ट्रिग्नोमेट्री का।
2 मिनट रुको भाई, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आएगा ही, जैसा कि मैं बता चुका हूं। लिखो 0 डिग्री, लिखते जाओ बस, 15 डिग्री ऐसे बनाओ सारे के सारे, 18 डिग्री, 36 डिग्री और 45 60 वगैरह के बारे में तुम्हें पता है भाई। पीडीएफ मैंने ग्रुप पे डाल दी थी और दोबारा डाल दूंगा, जो अपने प्लस वाले बच्चे हैं उनको लिए मैंने पीडीएफ डाल दी थी ग्रुप पे, दोबारा डाल दूंगा। इधर देखो, हम बोलेंगे साइन, फिर कॉस, फिर टैन। लिखो इसे जल्दी से, पहले उतारो इसे। अरे 75 भी करा रहा हूँ चाचा के लड़के, रुक जा। सबसे पहले 0 पे तो साइन 0 होता है, 15 पे √6 माइनस √2 डिवाइडेड बाय 4, √5 माइनस 1 डिवाइडेड बाय 4, और इसे हम बोलेंगे √10 माइनस 2 √5 बाय 4। अरे कुछ तो है, जल्दी बता। हाँ जी सर, इन वैल्यू को याद कर सकते हो, ये रखते हो तुम्हें खुद मारने, मैंने कुछ नहीं करना इसमें, ये ध्यान रखना। अगला पकड़ो, कोसाइनी में कॉस 0 कितना होता है 1, √6 प्लस √2 डिवाइडेड बाय 4, √10 प्लस 2 √5 डिवाइडेड बाय 4, और 36 पे वैल्यू √5 जमा। अरे उज्जवल क्यों निकालेगा यार इसको, एक बात बता मुझे खुद, एक बात बता मुझे, क्यों निकालेगा इसकी वैल्यू जब तेरे पास खुद जुगाड़बाजी है लर्न करने का, और जब मुझे पता है यार एक क्वेश्चन आना है तो मैं क्यों पंगे लूं। मैं तो अगर मुझे पता है कि मेरा जब वैल्यू आनी है, ठीक है, ये रूट पूरे पे है, तो जब मुझे पता है तो मैं याद नहीं करूंगा भाई। एक क्वेश्चन 100% आएगा इससे रिलेटेड, इसको नेग्लेक्ट नहीं कर सकते, है कि नहीं है। चलो आगे लिखो, 0 पे 0 होता है, 2 माइनस √3 होता है, √25 माइनस 10 √5 बटे 2, सॉरी 5, और ये कितना होता है, कहाँ पे बेटा, ये 4 है बेटा। देखिए साइन 15 की वैल्यू √3 माइनस 1 अपॉन 2 √2 होती है, लेकिन उसको रैशनलाइज तो कर सकते हैं ना, उसको अपन लोग रैशनलाइज कर सकते हैं, नहीं कर सकते? तो अगर रैशनलाइज करेंगे तो वैल्यू नहीं लिख सकते हम, फिर क्यों मजे ले रहा भाई, है कि नहीं है।
अच्छा ले भाई मिटा के लिख दिया फिर से 4 को, ओके ठीक है ना। आप सुनो, कुछ बच्चे इस बात से लेके गाली दे रहे होंगे कि सर आप एक बात बताओ 75 की वैल्यू, भाई अब रुक जा, tan 18 के चचा, tan 18 की वैल्यू है 25 माइनस 10 रूट 5 बाई 5 और ये पूरे पे रूट है, बस बात खत्म। अब समझो जरा मेरी बात मैं क्या कह रहा हूँ। आप लोग कहेंगे सर आपने 75 डिग्री की वैल्यू नहीं बताई, अरे जरूरत नहीं ना। सुनो एक बात बताओ, क्या साइन 15 कॉस 75 के बराबर है? यस और नो, ये बताओ। साइन 15 कॉस 75 के बराबर, अबे फिर कह रहा है 45 जमा 30 करके कर लूंगा, सुन नहीं रहा। साइन 15 की वैल्यू टेप के लिख दूं, और अगर मुझे चाहिए साइन 75 तो क्यों ना मैं कॉस 15 की लिख दूं, है कि नहीं है? ठीक है, हाँ मारना पड़ेगा, ये पिटेगा नहीं तो ऐसे। अब रुक जा, 22:30 एक चीज तो करान दे। अच्छा सुनते जाओ, जैसे कि बोला मैंने साइन 18 तो शायद कॉस 72 के बराबर हो गया भाई, अकॉर्डिंग टू कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। ये हमने पढ़ा था क्लास कौन सी में, हमने पढ़ा था ये 10वीं क्लास में, ठीक है। हमने किस में पढ़ा था? 10वीं क्लास में कॉम्प्लीमेंट्री एंगल में, याद है ना? हाँ ऐसे करते करो, ठीक है, पढ़ा था ना छोटी क्लास में। अभी अपन बात करेंगे जैसे साइन 56, 56 इंच का सीना होता है ना, कॉस कितने के बराबर होगा बे? अबे 56 क्यों, अबे रुक जा, 36, रुक जा, 36 36 36। साइन 36 को कॉस 54 बोल सकते हैं। अबे पप्पन नहीं 56, बट 56 चाहिए नहीं। साइन 36 को अपन किसके बराबर बोल सकते हैं? कॉस 54 के, यस और नो। तो आधे से ज्यादा तो हम ऐसे निकाल सकते हैं, ठीक है। अच्छा कुछ एंगल्स और आते हैं, आज मैं एंगल पे गेम खिलाने वाला हूं, टेंशन मत लो। कुछ एंगल और आते हैं, जैसे साइन 9 मांग लिया, अभी 22:30 पे भी आऊंगा, कॉस 9 मांग लिया। अब साइन 9 जो है सारी दुनिया जानती है, साइन 9 जो है वो कॉस 81 के बराबर है। लेकिन यार मैंने तो कॉस 81 भी याद नहीं करा, मैं कहाँ से साइन 9 निकाल पाऊंगा, मुझे तो ये नहीं समझ आ रही, यहाँ तो मैं फंस गया। भाई तरीका है इससे बचने का, इससे बचने का तरीका है। राजपूत उसको तू रेसिप्रोकल्स कर ले भाई, अगर तुम्हें सीकेंट की वैल्यू चाहिए तो रेसिप्रोकल कर लो ना यार। यस, तो आप यहां पे यूज करेंगे हाफ एंगल फॉर्मूला। इधर लिखो half angle formula, half angle formulas. Okay देखिए हाफ एंगल फॉर्मूला क्या होता है, cos x by 2 बराबर root under 1 plus cos x by 2। Yes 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 yes, वो करूंगा अभी, रुक जा। और यहीं पे साइन x by 2 भी लिख सकते हो आप, जल्दी से लिख लो पहले फॉर्मूला।
मतलब चाहे साइन निकालना हो चाहे कॉस निकालना हो, आप इधर देखिए तमीज से, अगर आपको कॉस निकालना हो चाहे आपको साइन निकालना हो, हमेशा और हमेशा आपको जरूरत किसकी पड़ने वाली है, आपको जरूरत पड़ने वाली है कॉस की। हाँ है ना, आपको जरूरत पड़ेगी किसकी, कॉस की जरूरत पड़ेगी, सीधी सी बात है। क्लियर है? अच्छा, इसको समझते हैं जरा। मैंने मान लो कॉस 9 निकालना था, मेरे को क्या निकालना था, कॉस 9 डिग्री। हाँ भाई पूछ ले पूछ ले, कॉस 9 डिग्री की वैल्यू निकालनी थी। कॉस x/2 बराबर root under 1 plus cos x by 2, ऐसी हो ना। हाँ बोल बोल, क्या कह रहा है? पुट x बराबर 18, यस x बराबर 18, तो कॉस कितना हो जाएगा ये 9 is equals to 1 plus, हाँ नए वाले 16 तारीख के कोर्स में ट्रिग्नोमेट्री दोबारा होगा, बहुत डिटेल में होगा, लेकिन वो प्लस पे होगा, है ना। तो जीरो लेवल से शुरू होकर एंड लेवल तक, तो आपको अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। अब अगर मैं cos 18 की वैल्यू यहां पे पिछले टेबल से जो मैंने रट्टा मारी हुई है वो डाल दूं तो, अगर मैं डाल दूं तो, हाँ हाँ वो तो मुझे पता है, बात समझ आ रही हो जाएगा। अभी ये 16 तारीख से शुरू हो रहा है वो बैच कोर्स, ठीक है, उसके बारे में अभी हम बात नहीं करेंगे। ओके, लिंक भेज दूंगा भाई ग्रुप पे, जो प्लस वाले बच्चे हैं उनके प्लस के ग्रुप पे लिंक भेज दूंगा। ये समझ आ गया, बहुत ईजी है, 18 डिग्री वगैरह की वैल्यू निकालना। अच्छा अब आते हैं, मैंने क्या बोला, आज मैं सिर्फ किस पे काम करने वाला हूं, एंगल्स पे। तो एंगल के साथ साथ हम लोग एक बात और समझेंगे, सब बच्चों को tan 22.5 degree की वैल्यू याद होनी चाहिए। ये मैंने उस टेबल में नहीं लिखवाई है, ये उस टेबल में हमने नहीं लिखी है। 22.5 को आप tan π/8 भी तो बोल सकते हो, और इसकी वैल्यू बेटा √2 - 1 होती है। ये आपको रटी हुई होनी चाहिए, क्योंकि देखिए निकालने को आप साइन 22.5 की भी याद कर सकते हो, कॉस 22.5 की भी याद कर सकते हो, लेकिन क्या फायदा, फायदा क्या है, आप इसको समझो सिंपल बेटा, एग्जाम में कैसे भी हो सकता है, ये रूट में भी हो सकता है और पॉइंट में भी हो सकता है, डेसिमल में भी हो सकता है, हमें नहीं पता, हमें तो अपने तरीके से करना है। हम इसको पहले और समझ लेते हैं। देखो हमें करना क्या पड़ेगा, मेरी बात सुन लो पहले जरा ध्यान से, बोले कोई नहीं, समझो। क्वेश्चन करवाऊंगा, रुक जा भाई। एयरफोर्स में भी ये एक्स ग्रुप में भी आएगा 100% एक क्वेश्चन, नेवी एसएसआर में भी आएगा 100% एक क्वेश्चन, और एनडीए में भी आएगा 100% एक क्वेश्चन, आता ही आता है भाई, ठीक है ना। तो इसीलिए जय श्री राम का नाम लेकर पेल दो।
बेटा अभी मैं डाल दूंगा वो वीडियो की SSR और AA में क्या डिफरेंस है, वो बात की बात है। फिलहाल हम अबे कम से कम एक है, करो सिर्फ एक तो तेरे को टेबल याद कराओ, एक क्वेश्चन आ रहा है फिर भी उसमें रो रहा है। मैं कैसा आदमी है तू, इधर देख भाई, मेरी साइड से नहीं है प्रियम, तेरी साइड से कर ले उसको रिफ्रेश। हाँ अब देखो जरा, अपने पास tan 22.5 की वैल्यू आ गई, tan 22.5 की तो अपन ने याद कर ली, √2 - 1। tan 22.5 की याद नहीं करी, √2 - 1। अच्छा एक बात समझो, मैंने tan 22.5 की वैल्यू याद करी √2 - 1, मुझे निकालना है साइन 22.5 कॉस 22.5। अरे मैंने पढ़ा था 1 प्लस tan square 22.5 is equals to secant square 22.5, याद है? यहां से सेक निकालूंगा और सेक से कॉस, वो तुमने खुद करना है, ठीक है ना? ओके बहुत बढ़िया, तो ये आप खुद कर सकते हो, नकली चीजें फालतू में टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। हेडिंग डालो, ये एंगल का पार्ट था बेटा, एंगल इसी तरीके से आते हैं। 4.5 डिग्री अभी तक आया नहीं है, बट यार मुझे उम्मीद भी नहीं है कि 4.5 डिग्री का क्वेश्चन आएगा, बट ठीक है, जितना हमने एंगल का पार्ट पढ़ा that is more than enough, हम इजीली कर सकते हैं इसका एक क्वेश्चन। ओके या हो गया भाई, आगे बढ़े। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो अगर कुछ छूट जाता है तो, ठीक है। चलिए हेडिंग डालिएगा। देखिए मैं कॉन्सेप्ट पे काम करूंगा आज की क्लास में पूरे तरीके से, और कल की क्लास में पूरा प्रैक्टिस पे, ठीक है। बिल्कुल यार इस पे हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे सारे, लेकिन मैंने क्या बोला कि आप बस क्लास में बैठे रहो, ठीक है, और क्लास में आते जाओ मेरे साथ साथ, आपके साथ साथ हम सारा कॉन्सेप्ट डिस्कस कर जाएंगे, ठीक है। आप देखो जैसे कि मैं क्या बोल रहा हूँ, सारे बच्चे समझो, ठीक है। देखो हाँ, आज की क्लास पूरी बेस पे काम करेंगे, degree to radian, degree to radian और रेडियन टू डिग्री मेजर। देखो यार ये आजकल ये एक क्वेश्चन मुझे इसकी भी पूरी पूरी उम्मीद रहती है कि पेपर में आएगा, फंसना ही फंसना है, तो हम इसे फंसा देते हैं जरा ढंग से। देखो कैसे, सारी दुनिया जानती है pi radian is equals to 180 degree, yes और नो? सारी दुनिया जानती है pi radian equal to 180 degree. अगर मैं निकालूं 1 रेडियन तो हम उसे 180 बाय पाई बोल सकते हैं, बोल सकते हैं नहीं बोल सकते हैं? और 1 डिग्री निकालूं तो उसे हम पाई बाय 180 बोल सकते हैं। 1 डिग्री को हम पाई बाय 180 रेडियन नहीं बोल सकते। पहले ऐसे याद कर लो, ठीक है। अच्छा काम की बात सुनो, काम की बात यह है कि 1 डिग्री में 60 मिनट होते हैं, 60 मिनट मतलब 60 के ऊपर सिंगल डैश, 60 डैश, ठीक है। ये ले भाई, डायमीटर वाले फॉर्मूले पूछे नहीं, अभी हम करेंगे इसको। 1 मिनट में 60 सेकंड होते हैं और 60 सेकंड का मतलब हुआ 60 डबल डैश। अब आधे से ज्यादा बच्चे माइक्रो सेकंड बताने लग जाते हैं, कोई तरीका है? मैंने पूछा माइक्रो सेकंड बताओ, जब मैंने पूछा नहीं तो आपने किससे पूछ के मुझे बताया? जब मैं पूछ नहीं रहा तो आप बता कैसे रहे हो? बात समझ रहे हो? जब मैं पूछूं नहीं तो आपने बोला कैसे? वॉच वाले भी कराऊंगा आदित्य, टेंशन मत ले। अभी पहले इसको समझ लो जरा, जो मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। हाँ, मेरे पूछने का इंतजार नहीं करेगा तू, तेरा तो स्वागत करूंगा मैं, रुक जा। देखो अब देखिए, जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि डिग्री को आप कभी भी डिग्री को पॉइंट में नहीं लिख सकते, कभी भी फ्रैक्शन में नहीं लिख सकते कभी भी। समझ लो क्यों जरा। पॉइंट मतलब जैसे मैं कहूँ 22.35 डिग्री, मैं ऐसे बोलूँ तो ये रॉन्ग होगा, ये रॉन्ग होगा, आप इसको कभी नहीं लिख सकते। 22.35 डिग्री आप नहीं लिख सकते। क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि यार डिग्री का डिफरेंस बहुत कम का होता है और उतने कम डिफरेंस में तुम पॉइंट घुसेड़ रहे हो। और यार एक दूसरी बात ये भी है, ये तो पहला पॉइंट हो गया, दूसरा पॉइंट ये भी है, एक चीज समझना, दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा पॉइंट ये भी है कि जब भी आप डिग्री वाला क्वेश्चन करते हो, जब भी डिग्री वाला क्वेश्चन करते हो तो डिग्री से छोटी वैल्यूज अपने पास है मिनट और सेकंड, तो हम लोग मिनट और सेकंड पे भी काम करेंगे। बात समझ रहे हो? हम लोग मिनट और सेकंड पे भी काम करेंगे। ओके रिपोर्ट, ठीक है। अच्छा देखिए, जैसे आपके पास क्वेश्चन आ गया 6 रेडियन को कन्वर्ट करो डिग्री में। बच्चों इसको ध्यान से समझना, मैं पूरा लंबी चौड़ी कैलकुलेशन करके आपको समझाने वाला हूँ, लंबी चौड़ी कैलकुलेशन। और जैसे ही मेरी लंबी चौड़ी कैलकुलेशन खत्म हो जाएगी आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा। ओके, पहले समझो, ध्यान से समझो, कोई जल्दी नहीं है अपने को, ठीक है। अपने को पूरा एक घंटा है, एक घंटा बिताएंगे आराम से। अपने को पता है कि pi radian is equals to 180 degree, तो 1 रेडियन को शायद 180 बाय पाई बोल सकते हैं, और 6 रेडियन को अपन बोल सकते हैं 6 इंटू 180 बाय पाई बोल सकते नहीं बोल सकते? सिर्फ वैल्यू डाली और कुछ नहीं करा। यस और नो? ओके रिपोर्ट मामला। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर देते हैं। 6 radian is equal to 6 radian is equals to 6 into 180 22/7। बेटा पेपर में इस तरीके से नहीं करना, तो आपको इस तरीके से टेपना भी नहीं है। आपका काम है सिर्फ और सिर्फ पहले समझना। अगर समझ गए तो मेरा काम बन जाएगा और आपका काम बन जाएगा। तो इसलिए सुनो, ठीक है, सिर्फ सुनना है। कॉपी पेन को छोड़ के सिर्फ कान खुले रखो और कुछ नहीं। इधर देखो, 2 11 जा 2 तड़ाके, काट दिया भाई। तो 6 रेडियन मेरा आ गया, 21 इंटू 180 डिवाइडेड बाई 11, इसको मल्टीप्लाई कर लेता हूँ। ओके, 378, 3780 बाई 11, तो आप डायरेक्ट लिख सकते हो, हाँ 3780, 3780 बाई 11। भाई समझते जाओ, बड़ा मुश्किल लग रहा होगा अभी तुम्हें, बहुत ज़्यादा मुश्किल लग रहा होगा डिग्री, बट मैंने क्या बोला था, degree is never be in fraction, ये लफड़े वाली बात है भाई, तो ये गड़बड़ हो गई। तो इसको चेंज कैसे करेंगे, इसको करेंगे पहले डिवाइड, डिवाइड करना जरूरी है। 3780, पहले सुनते रहो, सिर्फ आंखें नाक कान मुंह खोल के यहाँ बैठे रहो बस, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे। 11 तड़ाके 33 4 8, पॉइंट में निकाल लेते हैं। बोला था किससे पॉइंट में निकाल, मैंने कब बोला कि ये छोटा प्रोसेस है, ये लॉन्ग प्रोसेस है, बस समझना है पहले आपको, सुनना है आपको खाली, मुझे पॉइंट में नहीं निकाल सकते। तो डिवाइड करके ये आएगा, डिवाइड करके ये आएगा 343 होल 343 होल 7/11 डिग्री। ये तो पता है सबको, मैंने कैसे लिख दिया भाई, आप इसको कंप्लीट होल नंबर में करेंगे तो आपने ऐसे लिख दिया, ठीक है भाई। रिमाइंडर आया 4, 4 आया था रिमाइंडर, एक मिनट, एक मिनट, 7 आया था, ठीक है ठीक है ठीक है। अच्छा, इसको देखो रीड कैसे करते हैं, इसको रीड कैसे करते हैं, इसको बोलते हैं 343 होल। होल का मतलब है 343 is a whole number, यानी 343 डिग्री 7/11 डिग्री। भाई साहब लड़ाई है हमारी इससे 7/11 से, 7/11 से हमारी लड़ाई है। क्यों है पता है? क्योंकि ये तो होल नंबर है। तो मैंने क्या बोला था, फ्रैक्शन में नहीं हो सकता। अरे एक बात बताओ, 343 होल 7/11 इंटू 60 कर दूं मिनट, भाई एक डिग्री में 60 मिनट होते हैं, तो ये हो गया 343 डिग्री 420, तुम्हारा नंबर आ गया 420 फेवरेट बाई 11 मिनट। फिर इसको मिक्स फ्रैक्शन में करेंगे, अगले पेज पे कर रहा हूं, 343 डिग्री 11 420 33 88 2। अरे बिल्कुल लॉन्ग है यार, रुक तो जा, जादुई ताकतों के साथ छोटा कर दूंगा मैं इसको। अरे जादुई ताकतों के साथ इसे छोटा करूंगा, रुक तो जाओ। हमने करा 343 डिग्री 38 मिनट और 2/11 मिनट। अमित समझ भी मत, समझ नहीं आया छोड़ दो।
समझ नहीं आया छोड़ दो, यहाँ पे हम जादुई शक्तियों का इस्तेमाल करेंगे और लास्ट में समझ आ जाएगा, बस वेट करो, पेशेंस रखो अपने अंदर, पेशेंस रखो, पेशेंस रखोगे तो पेशेंट नहीं बनोगे, समझ गए? काम की बात पे ध्यान दो। 343 डिग्री 38 मिनट, 2/11 मिनट है, इसको कर देते हैं कन्वर्ट इन सेकेंड, 60 से मल्टीप्लाई करके। भाई 2/11 को 60 से मल्टीप्लाई कर दिया, ये इससे छोटा नहीं हो सकता, तो आंसर आ गया 343 डिग्री 38 मिनट, और इसको सिंप्लीफाई करके 10.8 सेकंड, जिसे हम अगले पेज पे, यस 343 डिग्री 38 मिनट और 11 सेकंड। ओहो हो, आखिरकार खत्म ही हो गया, पसीने छुड़ा दिया ना, इतना लंबा चौड़ा माल छुड़ा दी ना, पसीने छुड़ा दी ना भाई, कोई बात नहीं, छुड़ा दी, छुड़ा दिया। अगर किसी को 5% भी समझ आया, मैं तो कह रहा हूँ 1% भी आया मेरे लिए बहुत है। अब सुनो, एक क्वेश्चन और करेंगे, लेकिन जल्दी नहीं, एक क्वेश्चन और करेंगे, एक क्वेश्चन और, अभी जल्दी, अभी इस क्वेश्चन के बाद हम इस क्वेश्चन को जो इतना बड़ा हम कर रहे हैं वो इतना सा हो जाएगा, देखते रहो। हाँ स्कूल में ऐसे कराते हैं। 1 रेडियन को डिग्री में कन्वर्ट करना है, 1 रेडियन को कितने में कन्वर्ट करना है, डिग्री। बेटा ये है तुम्हारी जान, ये है तुम्हारी डार्लिंग, इसके बिना क्वेश्चन नहीं होएगा, पहले बता दूं, समझ गए? अरे वाह, आदित्य को सब पता। अगर आप इसे कन्वर्ट करोगे 57 डिग्री 16 मिनट और 21.8 सेकेंड आएगा। और इसको कन्वर्ट करने का जो तरीका है, मेरी बात सुनो सारे, इसको कन्वर्ट करने का जो तरीका है वो वही वाला तरीका है, वही वाला मतलब जो हमने अभी पढ़ा था, है कि नहीं है? एक बार ही दोबारा देखो, 1 रेडियन को मैंने क्या बोला, कितना, 57 डिग्री 16 मिनट और 21.8 सेकेंड, यही था, है ना। मैंने आपसे किसकी वैल्यू निकालने के लिए बोली थी, 6 रेडियन की, यस और नो। आपको अगर इस क्वेश्चन को 2 पेज के क्वेश्चन को 2 लाइन में करना है तो आपको इसको लर्न करना पड़ेगा, आपको इसे याद रखना ही पड़ेगा, ये आपकी चॉइस है आप कैसे करो, इसे लर्न करके रखो। ओके, 6 रेडियन मतलब मैंने किया क्या है बेसिकली, 6 रेडियन का मतलब क्या है कि 6 से मल्टीप्लाई किया और कुछ नहीं किया, 6 से मल्टीप्लाई, तो 6 से मल्टीप्लाई इधर भी, 6 से मल्टीप्लाई इधर भी, 6 से मल्टीप्लाई इधर भी, 8 6 48, 4 6 कम 6 4 10 का 0, 6 दूनी 12 और 1 13। बेटा विनय देखता रहे, तेरे को समझ आएगा सब, टेंशन मत ले, मैं हूं ना। बुलाती है मगर जाने का नहीं, सर है तो घबराने का नहीं।
7 6 ये 342। सर हमारा आंसर आया 342 डिग्री 96 मिनट 130.8 सेकेंड। मुझे ऐसी कोई घड़ी लाके दे दो, मुझे ऐसी कोई घड़ी लाके दे दो जिसके अंदर <clears throat> नहीं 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 आदित्य रुक जा बेटा, सुन ले पहले मेरी बात। मेरे को कोई ऐसी घड़ी लाके दे दो जिसके अंदर 130 सेकंड होते हो। ऐसी कोई घड़ी होती नहीं होती। हाँ, पर ऐसी घड़ी जरूर पड़ी है जिसमें 120 सेकंड प्लस 10.8 सेकंड हो। 120 सेकंड का मतलब क्या हुआ? 2 मिनट। ये 2 मिनट को इसके अंदर ऐड कर देंगे। बात समझ आई? बात समझ आई? 2 मिनट को इसके अंदर ऐड करेंगे कितना हो जाएगा? 342 डिग्री 98 मिनट और 10.8 सेकंड। Okay clear? ऐसी <clears throat> बेटा रुक तो जा विशाल, तेरा अभी का डाउट क्लियर करूंगा, रुक जा। 98 मिनट को हम लोग 60 मिनट प्लस 38 मिनट लिख सकते हैं, लिख सकते हैं नहीं लिख सकते हैं? और 60 मिनट में 1 डिग्री होता है, तो ये 1 डिग्री किसके अंदर एंट्री मारेगा? इसके अंदर मारेगा नहीं मारेगा भाई? इसके अंदर मारेगा ना एंट्री। तो 343 डिग्री 38 मिनट और 10.8 सेकेंड। तो आपको पेपर में लिखकर आना है, एक्चुअल आंसर आप लिखेंगे 343 डिग्री 38 मिनट और 11 सेकेंड। 10.8 को आपको 11 लिखना है, अप्रोक्सीमेट वैल्यू पर लेके जाना है। आप लोग 21.8 ही यूज कीजिए, 22 यूज मत कीजिए, एक्यूरेसी अच्छी आएगी 21.8 में, ठीक है। 10.4 अगर आ जाता है, देखो 10.8 था यहाँ पे, अगर 10.4 आता है तो आप 10 सेकंड लेंगे, क्लियर है? तो आप क्या लेंगे? 10 सेकंड लेंगे। 10.5 पे जो मर्जी ले ले, पेपर में जो दिया होगा वही लेंगे हम। एक क्वेश्चन और करते हैं, कोई जल्दी नहीं है, एक क्वेश्चन और करेंगे। 10 रेडियन को डिग्री में कन्वर्ट करना है, बिल्कुल करा रहा हूं भाई। 1 रेडियन कितना बताया था? इधर देखो, 1 रेडियन 57 डिग्री, कहां गया? हाँ, 57 डिग्री 16 मिनट और 21.8 सेकेंड। यही बताया था, बताया था कि नहीं बताया था? <clears throat> यही बताया था ना। हमें 10 पे जाना है, 10 से मल्टीप्लाई, 10 से मल्टीप्लाई, 10 से मल्टीप्लाई, 218 सेकंड, 160 मिनट और 570 डिग्री। आपका टारगेट हमेशा छोटी टर्म से बड़ी टर्म आएगा, छोटी टर्म से बड़ी टर्म, ठीक है। ये 218 सेकंड, 218 सेकंड के 3 मिनट इसको दे दिए, 163 मिनट और 38 सेकंड। 163 मिनट के 2 घंटे इसको दे दिए, यानी 572 डिग्री, 163 मिनट और 38 सेकंड। बोलो क्लियर है, बात समझ आई? अब जो क्वेश्चन हम 2 पेज में कर रहे थे हम उसे 2 लाइन में कर पा रहे हैं, इसीलिए मैंने बोला था वेट करो। एक क्वेश्चन तुम मुझे खुद करके दोगे पूरा, मैं दे रहा हूं तुम्हें क्वेश्चन। देखो आपको करना है 8 रेडियन को डिग्री में, 1 रेडियन किसके बराबर है? हाँ देख लेना तिवारी, अब समझ आएगा तेरे को। 57 डिग्री 16 मिनट और 21.8 सेकंड, यही है ना? <coughs> मैंने कितना बोला है? 8। सबको 8 से मल्टीप्लाई कर दे। करो करो करो, खुद करो, आंसर बताओ पूरा। चलो टाइम ले लो पहले, बड़ा बड़ा लिखो, बहुत छोटा लिख रहे हो वो, इसीलिए गड़बड़ होती है। तो टेढ़ा करके मत लिखो, ऐसे लिखो, सीधा सीधा आएगा, सीधा पे लिख पाओगे लिखो, जरूरी नहीं है ना इन लाइनों में लिखना मैं। चलो वैसे कर लो। 8 8 जा 64 4, ये आ गया, ठीक है। 174.4 को इसके 2 मिनट हम इसमें डाल देंगे, है ना, तो क्या हो जाएगा 130 मिनट, 174 का हो जाएगा 54.4, 54.4, ठीक है। और ये इसके दो घंटे इस डिग्री में बना देंगे, डिग्री में डाल लेना 456 वाली में, क्या हो जाएगा आंसर, अगले पेज पे करते हैं चलो। 458 डिग्री 10 मिनट और 54.4 सेकेंड। 54.4 को आप 54 लिख सकते हो सीधा, और इसे 10 से 10 मिनट कर दूंगा भाई, समझ आ गया। यानी बेसिकली आपका काम क्या है, लर्न करना वो 1 डिग्री की वैल्यू, ठीक है ना। ओके, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़े इसी के साथ। कह रहा है डिग्री टू रेडियन, अबे डिग्री टू रेडियन तो नकली है, वो तो अभी फिलहाल भूल जाओ। आगे बढ़ो, एक बनाया हमने सर्कल, टकलू सर्कल बना लिया टकला, ये हुआ ऐसे ऐसे भाई, ये रेडियस है, ये लेंथ ऑफ आर्क है भाई। जब 10.4 था तो आपको पहले ही बताया था कि उसका अप्रोक्सीमेट लेंगे तो 10.4 का अप्रोक्सीमेट 10 होता है। देखो इधर, ये एंगल कहलाता है थीटा। हमारा याद रखिएगा formula theta is equals to L by R, theta is equals to L by R. अगले पेज पे कर रहा हूं, theta is equals to length of arc divided by radius. Sir इस पे क्वेश्चन आ चुका है 2019 के फर्स्ट पेपर में एनडीए के। बहुत बढ़िया है ये और इजी भी तो है यार, अपने को कुछ करना ही नहीं है। लेकिन ये बात याद रखना, ये जो थीटा है ना, theta that is always in, theta always in radians, degree में नहीं रख सकते। थीटा किस में होना चाहिए? हमेशा रेडियन में होना चाहिए, उसमें नहीं रख सकते, ठीक है। 2013 में भी आया, 9 में भी आया, सब जगह आया, कोई दिक्कत नहीं। हमारा काम पढ़ने का है अभी फिलहाल, ठीक है। इसका इक्का दुक्का क्वेश्चन करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन निकाल रहा हूं, 2 मिनट देना।
आदित्य भाई सो गया क्योंकि कॉन्सेप्ट चल रहा है ना। अबे ये वाले आदित्य की बात नहीं हो रही, वो वाले आदित्य की बात हो रही है। हाँ मैं भाई स्टीफन वुल्फ वही आदित्य ही है। देखो अगला क्वेश्चन कहता है the arc of same length, the arc of same length, the arc of same length in two circles subtended angle 65 degree and 110 degree with center. Find the ratio of their radii. बस दो क्वेश्चन करेंगे आज की क्लास में हम इसके, ठीक है, और आज की क्लास में निपटा देंगे फिर, क्योंकि हमारा कॉन्सेप्ट हो जाएगा, कल हम प्रैक्टिस क्वेश्चन ला सकते हैं आपके सामने, ठीक है ना। देखिए आर्क ऑफ सेम लेंथ कहता है दो आर्क ऑफ सेम लेंथ, यानी दो चीजें हैं, एक लेंथ दोनों जगह सेम है भाई, L1 L2 जो है वो दोनों L कहलाएंगी, L1 और L2 दोनों क्या कहलाएंगी, L कहलाएंगी। लेंथ 1 और लेंथ 2 को हम L लिख सकते हैं, ठीक है, ओके। आदित्य ऐसा सबटेंडेड एंगल थीटा 65 डिग्री और 110 डिग्री, एंगल उसने क्या बोला था, थीटा कितना है 65 डिग्री और 110 डिग्री। रेडियस की रेशियो निकालनी है, रेडियस की रेशियो हमें निकालनी है, R1 और R2 की रेशियो निकालनी है, ठीक है ना। अच्छा सुनो ध्यान से, हमने पढ़ा था थीटा जो होता है वो L by are के बराबर होता है। हमने क्या पढ़ा था, थीटा किसके बराबर होता है, L by are के। तो थीटा 1 L1 R1 ऐसे हो जाएगा, लिख सकता हूँ। पर इसमें एक प्रॉब्लम है, मैंने तुम्हें क्या सिखाया था, मैंने सिखाया था कि ये जो थीटा है ये हमेशा रेडियन में होना चाहिए, ये रेडियन में होना चाहिए, किसमें है, डिग्री में। भाई रेडियन टू डिग्री कन्वर्जन तो बच्चों वाली कन्वर्जन है। आप थीटा 1 को सीधा बोल सकते हो 65 into pi by 180। इसको बोल सकते हैं theta 2 is equals to 110 into pi by 180, 13 36। तो थीटा 1 की वैल्यू आई 13 पाई बाई 36 और थीटा 2 की वैल्यू आई 11 पाई बाई 18। अब कुछ नहीं कर रहा, अगले पेज पे वैल्यू डालूंगा बस। इस क्वेश्चन में अगर आप नहीं भी कन्वर्ट करते हो तब भी चल जाएगा, लेकिन हर बार पेपर में कन्वर्ट करना ही पड़ेगा। क्यों नहीं कन्वर्ट करना चल जाएगा? क्योंकि पाई बाई 180 है तो रेशियो में इश्यू नहीं है, लेकिन बाकी सब में इश्यू पड़ता है, तो मैं एक ही पैटर्न पे चल रहा हूँ, ठीक है। तो थीटा 1 कितना हो जाएगा मेरा 13 pi by 36, L1 length 1 L R1 13, नहीं R1 तो निकालना है, L और ये R1, तो R1 को मैं ऐसे लिख सकता हूँ 36 L upon 13 pi. Okay clear है? अगले वाले को पकड़ूं, थीटा 2 110 है, यानी 11 पाई बाई 18, 11 पाई बाई 18। L1 कितना है, L2 है यहाँ पे L, और रेडियस 2 पता नहीं, हाँ ratio of their radius 18 by 11 pi, नीचे आएगा पाई, ठीक है। अब क्या करेंगे, दोनों को डिवाइड, R1 by R2 बराबर 36 L 13 पाई 18 बाई 11 पाई, और यहाँ पे L भी, L से L भी नहीं पकड़ लिया, पीछे L लिखा था ना या नहीं लिखा? नहीं लिखा, यहाँ L लगा लो। आगे बात समझ में? ओके, तो टाइम वेस्ट ना करूं, इजी है ना। टोटल आंसर आएगा 22 बाय 13, ठीक है, समझ आ गई। एक क्वेश्चन और करेंगे हम, ये दोनों क्वेश्चन पेपर में आए हुए हैं, बट जो दूसरा क्वेश्चन है वो एनसीईआरटी का है। ये दोनों के दोनों क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुके हैं और जो दूसरा क्वेश्चन है वो पेपर में आ चुका है। क्वेश्चन लिखिए क्या कहता है। क्वेश्चन कहता है a wheel make 360 revolution, a wheel make 360 revolution in 1 minute. How many radians does it covers in 1 second? एक सेकंड में कितना कवर करेगा भाई? ये क्वेश्चन 2-3 बार आ गया और ये एनसीईआरटी में भी है, मैंने तो बोला ही है यार एनसीईआरटी में भी है। एनसीईआरटी 11th class का ही क्वेश्चन है ये, थर्ड क्वेश्चन है I think first exercise का, जहां तक मुझे आइडिया। अब देखिए कहता है 360 चक्कर मार दिए एक मिनट में, एक मिनट में 360 चक्कर मारे, यही है भाई। उसने बोला है एक सेकंड में कितना रिवोल्यूशन लेगा। सिंपल सी चीज समझो ना यार, जितना भी करना होगा करता रहेगा, हमें क्या मतलब है। लेकिन एक मिनट की बजाय एक सेकंड पे तो जाओ पहले, तो एक सेकंड पे जाते हैं। एक सेकंड मतलब एक सेकंड में कितने हो जाएंगे, सीधा सीधा 60 से डिवाइड करके 6 चक्कर लगा दूं, 6 चक्कर, एक सेकंड में 6 चक्कर मार रहा है। और इन 6 चक्कर का मुझसे क्या पूछा है, इन 6 चक्कर का मुझसे पूछा गया है कि क्या होगा एंगल। तो आप बोलेंगे एक रिवोल्यूशन का एंगल होता है 2 पाई, तो 6 रिवोल्यूशन का एंगल होगा 12 पाई। समझ में आई भाई? हाँ भाई बोलो, मुश्किल है? अब ये पेपर में आया था क्वेश्चन, 2.5 नंबर फ्री के नहीं है, ये फ्री के है कि नहीं है? नकली क्वेश्चन, कितना इजी क्वेश्चन था भाई। राजवीर कुछ नहीं करा, तेरे को एक मिनट में 360 चक्कर मार दिए तेने, और उसने बोला एक सेकंड में क्या मारेगा, तो एक सेकंड में 6 चक्कर मारेगा भाई। एक चक्कर में जब मैं 2 पाई मारता हूं तो 6 चक्कर में 12 मार दूंगा, मुश्किल है कोई? तो आज हमने इतना ही करना था बस। यहाँ पे हमारे एक टाइप के बेसिक्स खत्म हो गए हैं। कल मैं आप लोगों के साथ ये एक पीडीएफ डिस्कस करूंगा, ये वाली, ठीक है। डिग्री मेजर मैंने इसमें करा दिया है, ये सब डिस्कस करूंगा, ओके। तो कल वाली क्लास में आपको मिलते हैं और इसको यहीं पे समाप्त करेंगे, ठीक है ना। और प्लीज़ पढ़ के आइएगा सर, पढ़ के आना है। अगली क्लास में मिलो कल। Bye bye, take care. PDF में भेज दूंगा ग्रुप पे आज, खत्म आज मजे इतने ही बस। प्रोबेबिलिटी के डाउट बाद में भाई, आज नहीं।